हेलो गाइस, आप सभी का VISIONSUCCESS में स्वागत है। तो आज बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ आप लोगों के समक्ष उपस्थित हूँ। तो अभी आप लोगों ने सुना होगा कैबिनेट ने अप्रूव किया है न्यू Strategic disinvestment. तो आप लोगों ने थंबनेल तो देखा ही होगा, what is disinvestment. Okay, तो what is this, पहले हम लोग ये जानेंगे कि disinvestment क्या होता है, फिर हम लोग जानेंगे कि कैबिनेट ने जो अप्रूव किया है न्यू Strategic disinvestment वो क्या है। ठीक है, तो पूरी चीज़ें इम्पॉर्टेंट हैं जो इस वीडियो में है, तो शुरू से लेकर लास्ट तक आप लोग वीडियो पे बने रहिए। अच्छी लगे तो लास्ट में LIKE कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो what is disinvestment, तो disinvestment क्या होता है, what is this? It is defined as the action of an organisation or government selling or liquidating an asset or subsidiary. ठीक है, तो यह एक इस तरीके का एक्शन है, ठीक है, ये इस तरीके का क्रियाकलाप कह सकते हो कि एक संगठन या सरकार की संपत्ति या सब्सिडरी को बेचने या समापन करने की कार्रवाई के रूप में परिभाषित किया गया है। ठीक है, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों जिसे पी एस यू कहते हो आप लोग, ठीक है, के संदर्भ में विनिवेश जिसको disinvestment कहते हैं का अर्थ सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों में सरकारी बिक्री, अपनी हिस्सेदारी मतलब शेयर को कम करना जिसकी जिसमें इसकी अधिक हिस्सेदारी। तो जैसे कोई कंपनी है उसमें गवर्नमेंट की हिस्सेदारी ज़्यादा है और प्राइवेट सेक्टर की या तो नहीं है या फिर बहुत कम है, तो वहाँ पर अपनी हिस्सेदारी को कम करना या फिर ख़त्म करना, ठीक है, कम करना या फिर ख़त्म कर देना, ये क्या है, disinvestment है। ठीक है, तो विनिवेश को एक बजटीय अभ्यास के रूप में किया जाता है जिसके अंतर्गत सरकार चयनित सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के विनिवेश हेतु वार्षिक लक्ष्यों की घोषणा करती है। ठीक है, तो अब इसमें क्या होगा कि एक एम रखा जाएगा कि यहाँ तक करना है। ठीक है, तो अब इस बजट में जो लक्ष्य रखा जाएगा तो उस तक पहुँचने का अभ्यास किया जाएगा। तो सरकार ने चालू वित्त वर्ष में दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए एक दशमलव जीरो पाँच लाख करोड़ का विनिवेश लक्ष्य निर्धारित किया है। ठीक है, तो दो हज़ार उन्नीस बीस में जो ये डाटा आपके लिए इम्पोर्टेंट है, दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए एक दशमलव जीरो पाँच लाख करोड़ का विनिवेश लक्ष्य निर्धारित किया गया है। अब हम लोग बात करते हैं, मंत्रिमंडल ने नई रणनीतिक विनिवेश प्रक्रिया को मंजूरी प्रदान की है। ठीक है, क्या किया है, नई रणनीतिक विनिवेश प्रक्रिया को मंजूरी प्रदान की है। तो क्या है ये, तो मंत्रिमंडल ने चुनिंदा सार्वजनिक उपक्रमों के निजीकरण में तेजी लाने के दृष्टिकोण से रणनीतिक विनिवेश की एक नई प्रक्रिया को मंजूरी प्रदान की है। तो इसके अंतर्गत क्या क्या परिवर्तन हुए हैं उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो नई नीति के अंतर्गत वित्त मंत्रालय के अंतर्गत निवेश एवं सार्वजनिक संपत्ति प्रबंधन विभाग, Department of Investment and Public Asset Management, जिसे डीपम भी कहते हैं, डी I P A M, ठीक है, जो कि फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है, को रणनीतिक विनिवेश बिक्री के लिए नोडल विभाग बनाया गया। ठीक है, तो इसी के अंतर्गत Strategic disinvestment होगा। वर्तमान में रणनीतिक बिक्री के लिए सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों की पहचान नीति आयोग द्वारा की जाती है, लेकिन नई नीति के अनुसार D I P A M, Department of Investment and Public Asset Management और नीति आयोग अब संयुक्त रूप से रणनीतिक disinvestment के लिए पी एस यू की पहचान करेंगे। तो D I P A M सचिव अब संबंधित प्रशासनिक मंत्रालयों के सचिव के साथ विनिवेश पर अंतर मंत्रालयीय समूह की सह अध्यक्षता करेंगे। Department of Investment and Public Asset Management. तो ये आप रिमेंबर कर लो because it is important. तो यहाँ पे जो आपके न्यू चेंजेज हुए थे उनके बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि privatisation की ओर सरकार पी एस यूज़ को लेकर जा रही है। ठीक है, जो भी सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम है, ठीक है, जहाँ पर सरकार की हिस्सेदारी ज़्यादा है उसे कम करेगी, ठीक है, और जहाँ पर कम है उसको ख़त्म करने का प्रयास करेगी। ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं इसके अंतर्गत। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी तो LIKE ज़रूर कीजिए because it is important for me. Okay, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने स्टडी ग्रुप्स में, अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है, क्योंकि Vision Success आपकी फैमिली है, आप इसके मेंबर हो, तो शेयर करो यार, क्योंकि फैमिली तो शेयर करती है, तो शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो Vision Success की फैमिली के मेंबर बन जाइए, सब्सक्राइब बटन को दबाइए। अच्छा, राइम बन गई यहाँ पे। ओके, चलिए, best of luck, thank you.